चैप्टर 3, Integers Worksheet 5 का 4th question से करेंगे हम इस से पहले वाले वीडियो में मैंने आपको 3 question करवा दिये थे और इस वीडियो में हम exercise को complete करेंगे question number 4 से शुरू करके अगर आपको समझ आता है तो आप comment करके जुरूर बताया करो कि समझ आया है या नहीं आया है और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share जुरूर किया करो तो 4th question है subtract minus 6 from 3 and 3 from minus 6 are the result same देखो इसने कहा है subtract करना है minus 6 को 3 में से और 3 को subtract करना है minus 6 में से from 3 यानि कि 3 में से subtract करना है इसको और minus 6 में से subtract करना है 3 को क्या result same आयेगा इसने ये कहा है तो पहले 3 में से subtract करो minus 6 को तो यहाँ पे करते हैं 3 में से subtract का sign लगा दिया और minus 6 लिख दिया है ऐसे bracket में और मैंने आपको बताया था minus जब दो बार आजे तो minus से minus cancel होजेगा minus minus क्या होता है plus होता है तो 3 plus 6 क्या आगया हमारे पास 9 इसका result तो आगया 9 अब ये करते हैं minus 6 में से subtract करना है subtract का sign लगा हो minus क्या 3 यानि कि plus का 3 हमने subtract करना है तो ये minus 6 है और minus और plus क्या होता है minus होता है अगर minus और plus ही कठे हैं तो minus होता है 3 अब ये minus का 6 है और minus का 3 है minus का 6 minus का 3 दोनों minus के हैं एक जैसे हैं तो minus minus के हो जाते है plus और minus का sign लग जाता है minus का 9 अब इसने पुछा are the result same इसका result आया है 9 और इसका result आया है minus 9, क्या यह दोनों same है, 9 और minus 9 same है, तो हम क्या करेंगे, क्या लिखेंगे, the result is, the result is not same, result same, नहीं है, इसका answer 9 आया है, और इसका क्या आया है, minus 9, यह तो easy question था, next question देखो, next question important है, यह आपके paper में आ सकता है, जरा ध्यान से देखना, sum of two integers, दो integer है, हमें नहीं पता कौन से वो दो integer है, उन दोनों को plus किया तो 48 answer आया, ठीक है, if one of them, और उन दो में से एक क्या है, minus 25, यह का रहा है, other integer बताओ, एक integer, तो आप लिखोगे, पहले है, जो given है, वो लिख लो, sum of two integers, sum of two integers, sum of two integers, sum of two integers, 48, one of them, तो one integer क्या हो गया, उसमें से क्या हो गया, one integer भी given है, one integer है, minus 25, अब कहा रहा है, other निकालो, तो other integer कैसे निकलेगा, other integer, देखो, पहले जो question में था, वो लिख लिए, हमने sum of two integers दिया भाता लिख लिए, one integer लिख लिए, other integer कैसे निकलेगा, sum of two integer में से, ये वाला integer माइनस कर देंगे, other integer निकल जाएगा, तो 48 में से क्या माइनस कर दो, 48 में से माइनस करो, माइनस का 25, ठीक है, तो minus, माइनस क्य तो minus minus हो गया plus, तो 48 में 25 जब add करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, 73, तो other integer क्या आगया, 73, ये हमारा क्या आगया, answer आगया, ठीक है, बिल्कुल easy था, एक integer क्या है, क्या है, 40, बतलो एक integer हो गया, 73, और दूसरा integer क्या हो गया, minus 25, ठीक है, easy question था बिल्कुल, important था, अच्छे question देखो, six question देखो, हमने करना है, subtract the sum of 38 and this, इन दोनों का sum करो, और फिर जो answer आएगा, उसको, इस में से क्या करना है, subtract करना है, 100 में से subtract, पहले इन दोनों का sum करो, 38, plus, minus का 49, इन दोनों का sum जब हमने किया, तो 49 minus का है, और ये plus का है, अलग-अलग sign वाले आगे, ठीक है, minus क 49 है, और plus का 30 है, जब अलग-अलग sign वाले आजाएं, तो क्या करते हैं, subtract कर देते हैं, बड़े नंबर में से, चोटे नंबर को subtract करते हैं, तो 11 आ गया, और sign किसका आएगा, जो बड़ा नंबर है, उसका sign आजेगा, minus 11, तो हमारा answer आया, minus 11, ये आधा question हो गया, आब इसको, जो answer आया, minus 11 को किस में से subtract करना है, 100 में से subtract करना है, तो आप क्या लिखोगे, 100 में से subtract करना है, इसने यही कहा था, subtract करो, 100 में से minus 11, subtract का sign लगाओ, minus 11 subtract करना है, अब दो बार minus आगया, जब दो बार इकठा minus आजेए, तो minus से minus cancel हो जाता है, यानि कि minus हो गया, plus, अब plus का 11 है, प्लस का, माइनस का 100 है और प्लस का 11 है, माइनस 100 है और प्लस 11 है, तो अलग-अलग साहिने वाले हैं, सब्ट्रेक्ट कर दो, क्या लिए आ गया? 89, 89 पर किसका साहिन आएगा? जो बड़ा है उसका साहिन आएगा, माइनस वाला 100 है, बड़ा है, तो माइनस 89 हमारा क्या आ गया? answer आ गया ठीक है बिल्कुल easy question था ये भी पहले इन दोनों का sum करना है जो answer आएगा इस answer को minus 100 में से subtract करना है ठीक है easy question था अगला question देखते है 7th question है इसमें हमने compare करना है ये part है इसका minus 25 plus minus 25 minus into minus 15 और ये बीच में दे रखा है ये blank दे रखा है plus minus 15 ठीक है अब बताना है compare का मतलब ये बताना है कि कौन सा बड़ा है ठीक है ये वाला बड़ा है या ये वाला बड़ा है ये बताना है अमने ठीक है तो इसका answer निकालना पड़ेगा इसका भी answer निकालना पड़ेगा तब ही पता लगेगा कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है compare का मतलब यह होता है कि कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है तो यह तो minus 25 है लिग लिए इसको minus 25 और दो बार minus आगया minus minus क्या होता है plus होता है minus minus क्या होता है plus होता है तो plus का 15 आगया अब minus 25 और plus 15, minus 25 और plus 15, तो अलग-अलग sign वाले आगे, तो difference ले ले लेंगे, इनका subtract कर देंगे, 25 में से 15 को subtract किया आया 10, अब 10 पे किसका sign आएगा, जो उनसा बड़ा है, उसका sign आजाएगा, यानि कि minus 10 हमारा क्या आगया, इदर वाले का answer क्या आगया, इसका answer क्या आगया, इसका answer आगया, minus 10, अब इसका answer निकालो कितना होगा, minus 25 और plus और minus की, plus और minus की multiply, यानि कि plus और minus से अगर इकठा आए, तो minus ही होता है, ठीक है, अब minus का 25, minus का 15, दोनो minus के हैं, minus minus के क्या हो जाते हैं, plus हो जाते हैं, और minus का sign लग जाता है, और इदर आए minus का 40, तो इसका answer या minus का 40, इसका answer minus का 10 और इसका answer minus का 40, अब बताओ, आप कौन सा छोटा है, कौन सा बड़ा है, minus 10 बड़ा है, या minus 40 बड़ा है, आपको मैंने दूसरे चेप्टर में बता रखा है, कि जिस negative में उल्टा होता है, जो छोटा दिखता है, वो बड़ा होता है, जो बड़ा तरफ मुँ खुला होता है, ऐसे तीर की निशान का ये भी आप बात याद रखना, जो बड़ा होता है, उसकी तरफ मुँ बड़ा होता है, खुला होता है, तो ये वड़ा इससे बड़ा है, हमने बता दिया, यही करना था, compare करना था, next question भी ऐसे ही है, ठीक है, पहले इसको माइनस दो बार आ गया, माइनस माइनस उता है, प्लस, और 18 और 8 केतना है, 26, अब बताओ, 10 बड़ा है, या 26 बड़ा है, दोनों प्लस कहीं है, आपको होगे भी 26 बड़ा है, तो इस तरफ करदो, मुह खुला, ठीक है, this is greater than this, ठीक है, easy question था, अब हम करेंगे, question number 8, ये भी बि लिख देंगे, minus 3, दो बार minus आ गया, तो minus minus हो जाएगा, cancel, minus minus हो गया, plus, अब plus का 19 है, और minus का 3 है, plus का 19, minus का 3, subtract कर दो, और जो उनसा बड़ा है, उसका sign लगा, तो plus का 16 हमारा क्या आ गया, answer आ गया, बिल्कुल easy question है, next देखो, minus 12, इसको ऐसी लिख दो, minus 8, इसको भी आसी minus का 12 और minus का 8 क्या हो जाएगा, minus का 20, ठीक है, minus का 20 और plus 35, अब plus का 35 है, और minus का 20 है, अलग-अलग sign वाले आ गए, अलग-अलग sign वाले आ जाए, तो क्या कर दो, subtract कर दो, 35 में से 20 subtract किया, तो क्या आ गया, 15, और sign किसका आएगा, 35 बड़ा है, 35 का sign आ जेगा, plus का 15 हमारा क्या आगा, इसका answer आगा, बिल्कुल easy question है, next question देखते है, next है, 56 minus, minus 13 plus 15, बिल्कुल easy है, 56 का 56 लिख दो, दो बार minus आ रहा है, minus से minus हो जाएगा, cancel, हो जाएगा plus का 13, और ये plus 15 था, अब ये तो तीनो plus कहीं आगे, plus plus plus, तो plus करना आपको आते ही है, plus कर दो, plus किया तो हमारे पास answer, 84, बिल्कुल easy था, next है, minus का 41, और plus और minus क्या होता है, minus होता है, minus का 36, और ये minus का 23 था, ठीक है, तीनो ही minus क्या आगे, अब एक जैसे आगे तीनो ही, same sign आगे, same sign आ जाएगे, तब भी क्या होता है, plus होता है, तीनो को कर दी हमने plus, ठीक है, मगर sign किसका लगेगा, minus का ही ल अगे जाता है, तीनो को plus किया, तो हमारे पास answer आगया, minus 100, next है, yi part minus 16 है, तो ऐसे लिखे दिया, minus minus क्या होता है, plus होता है, plus का 6 लिखे दिया, plus और minus क्या होता है, minus होता है, minus का 9 लिखे दिया, और ये minus 4 था, अब देखो, प्लस वाले देखो और माइनस वाले माइनस का 16 माइनस का 9 और माइनस का 4 इकठा लिख लिख लिया और प्लस वाले को एक तरफ लिख लिख लिया हमने ठीक है लिख सकते हैं ऐसे कोई दिक्कत नहीं है आब ये तिनों माइनस के हैं इन तिनों को कर दिया plus, यानि कि आगया इन तिनों को plus किया तो minus का 29 आया और plus का 6, अब minus का 29 है और plus का 6 है ठीक है, अलग-अलग sign वाले आगे, तो subtract कर दो 29 में से 6 minus करेंगे 23 आएगा, किस चीज़ का आएगा, plus का या minus का आप कहोगे minus का आएगा क्योंकि 29 बड़ा है तो minus का 23 हमारे पास क्या आगया, इसका answer आगया, बिल्कुल easy question था, next है 71, 71 को कैसे लिख दिया, minus 83, minus 83 लिख दिया, minus minus दो बार आगया, minus minus उता है plus, और यह आगया 15, आप देखो, plus वाले इकठे लिख लो, 71, 42 और 15, इसको इकठा लिख लिख लिया, 71, 42 और 15 को इकठा लिख ल हमने अलग से लिख लिख लिया, ठीक है, 83, अब यह 3 plus के हैं, plus किया 3 को, 3 को plus किया तो 128 आया, 128 आया, इस में से 83 को क्या कर दो, minus कर दो, 128 में से 83 को minus किया, तो 45 आया, sign किसका लगेगा, जो बड़ा है, उसका sign बड़ा क्या है, plus वाला बड़ा है, तो plus का sign आजेगा, हमारे पास आगया 45 यह आगया इसका अंसर बिल्कुल easy question थे और हमारी यह वरक्षीट complete हो गई अगर आपको समझ आया है तो comment करके जरूर बताना कि आपको समझ आया है या नहीं आया है ठीक है और वीडियो को जादा से जादा शेयर करना है ताकि दूसरे बच्चों का भी भला हो सके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार